So hey guys, welcome back to my YouTube channel Arihant lecturer. Guys आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे class 10th math का बिल्कुल वायरल और असली वायरल पेपर का, ठीक है। और ये पेपर 110% आपके बोर्ड में आएगा। और यहाँ पे मैं आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाला हूँ इस, इस पेपर का पार्ट थ्री, ठीक है, क्योंकि इससे पहले मैंने पार्ट थ्री है, पार्ट वन, ठीक है, पार्ट वन और पार्ट टू बना चुका हूं, ठीक है। पार्ट वन में पूरे 20 बहुविकल्पी प्रश्न जो कि एक घंटे का है, पूरा सॉल्यूशन के साथ है। पार्ट बी में आपका जो खंड पहले है यानी एक से लेकर तीन तक क्वेश्चन, दो तक क्वेश्चन के पूरे सॉल्यूशन है, ठीक है। और आज के इस वीडियो में तीन से लेकर पांच तक जो पूरे क्वेश्चन, इसमें पूरे क्वेश्चन की संख्या है कुल पांच प्रश्न है, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में पार्ट तीन में आप देखोगे तीन से लेकर पांच तक प्रश्नों का पूरा हल अथवा सहित, ठीक है, पूरी पेपर का हल। तो ये है class 10th math का बिल्कुल असली और वायरल पेपर जो कि 110% आपकी बोर्ड परीक्षा 2024 में बिल्कुल ऐसा गारंटी के साथ ऐसा ही 10th math का पेपर आएगा। अगर आप इस पूरे वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देख लेते हो तो आपका बोर्ड एग्जाम में अंठानवे परसेंट मार्क्स बिल्कुल पक्का आ जाएगा। और इसके साथ ही साथ आज के इस वीडियो में ना हम पूरा पेपर हल सहित देखेंगे, ठीक है। तो देखो हमने बताया आपको कि ये वायरल और बिल्कुल लेटेस्ट पेपर है 2024 बोर्ड के लिए। तो यहाँ पे ये देख सकते हो अनुक्रमांक नाम, और ये है आपका ये विषय कोड है और ये पेपर कोड है 2024 गणित का, ठीक है। तो ये सब निर्देश मैंने पहले में ही बता चुका हूं, तो मैं समय वेस्ट नहीं करूंगा। ये इनकी पूरी सॉल्यूशन मैंने बताया कि पार्ट वन में आपको देखने को मिलेगा, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, ठीक है। एंड यहाँ से इन सभी का सॉल्यूशन मैं दे चुका हूँ, आपको इन स्क्रीन में भी मिल जाएगा। और यहाँ से जो खंड ब है इसकी भी पूरी सॉल्यूशन है, ठीक है। इस पूरे का यहाँ तक का पूरा सॉल्यूशन है, यहाँ तक का पूरा सॉल्यूशन है, ठीक है, यहाँ तक की पूरी सॉल्यूशन है। आज के इस वीडियो में हम कहाँ से शुरू करने वाले हैं, तीसरा से शुरू करने वाले हैं, ठीक है। और ये सब जितने भी क्वेश्चन मैंने बताया कि असली और बिल्कुल वायरल पेपर है। तो यहाँ पे क्रिकेट टीम की एक कोच, ठीक है, तीसरा क्वेश्चन से हम शुरू करेंगे। तो तीसरा क्वेश्चन आपका दे रखा है कि क्रिकेट टीम के एक कोच ने रुपया उनतालीस सौ में तीन बल्ले तथा छह गेंदे खरीदी। बाद में उसने एक और बल्ला तथा उसी प्रकार की दो गेंदे रुपया तेरह सौ में खरीदी। इस स्थिति को बीजगणितीय तथा ज्यामितीय रूप में व्यक्त कीजिए, ठीक है। बिल्कुल आसान है, आप एक एक चीज समझो। ये क्वेश्चन हर बार देता है बोर्ड एग्जाम में, ठीक है। तो इसको आपको क्या बदलेगा, केवल अंक बदलता है या तो क्वेश्चन सेम रहते हैं, ठीक है। तो इसको कैसे हल करना है सभी चीजें हम डिटेल्स में देखेंगे। तो यहाँ पे हमारे पास है कॉपी, ठीक है। कॉपी पे हमको सब कुछ पहले लिखना है। यहाँ पे हम सॉल्व करें तीसरा क्वेश्चन, ठीक है।
तीसरा क्वेश्चन में दे रखा है कि एक टीम ने, एक टीम के कोच ने उनतालीस रुपए में तीन बल्ले तथा छह गेंदे खरीदी, ठीक है। बाद में उसने एक और बल्ला तथा उसी प्रकार की दो गेंदे रुपया तेरह सौ में खरीदी। इस स्थिति को बीजगणित तथा ज्यामिति रूप में व्यक्त कीजिए। अब देखो यहाँ पे तीन गेंदे और तीन बल्ले और छह गेंदे खरीदी उनतालीस सौ रुपये में, लेकिन हमें एक बैट का मूल्य नहीं पता है, ना ही एक गेंद का मूल्य पता है, ठीक है। तो मान लेते हैं कि जो बल्ला है उसका जो मूल्य है एक्स रुपया तथा जो गेंद है उसका मूल्य जो है वाई रुपया है। यहाँ से हम लिखेंगे कि माना बल्ले का मूल्य, बल्ले का मूल्य कितना है, एक्स रुपया है, ठीक है, रुपया एक्स है। एंड गेंद का मूल्य, गेंद का मूल्य कितना है, वाई रुपया है, ठीक है। ये चीजें हमने मान लिया। अब देखो यहाँ पे बोल रहा है, बोल रखा है कि तीन बल्ले तथा छह गेंदे कितने में खरीदी हैं, उनतालीस सौ में, ठीक है। तीन बल्ले तथा छह गेंदे उनतालीस सौ में खरीदी। तो यहाँ पे हमें लिखना पड़ेगा पहला कंडीशन जो इसका है कि तीन बल्ले, बल्ले तथा छह गेंद बराबर कितने में खरीदा, रुपया उनतालीस सौ में, ठीक है। तो ये आपका उनतालीस सौ रुपया में खरीदा, तो तीन बल्ले, ठीक है, और बल्ले का कीमत हमने क्या मान लिया, एक्स रुपया। तो यहाँ पे तीन की जगह पे क्या लिख देंगे, तीन का एक्स में मल्टीप्लाई करेंगे तो अभी तो निकलेगा थ्री एक्स, और इन दोनों को हमको जोड़ेंगे तभी ये दोनों को जोड़कर उनतालीस सौ रुपया बता रहा है, ठीक है, दोनों को ऐड कर कर उनतालीस सौ रुपया बता रहा है। तो गाइस यहाँ पे हम इसको जोड़ देंगे, प्लस छह और गेंदों का मूल्य हमने कितना माना, वाई रुपया, ये हो गया वाई बराबर कितना है, उनतालीस सौ है, ठीक है। ये इक्वेशन नंबर आप फर्स्ट मान लो। एंड दूसरी कंडीशन इसमें क्या बोल रखा है, इतना तक तो हमने हल कर दिया। फिर बाद में उसने एक और बल्ला तथा उसी प्रकार की दो गेंदें खरीदी तेरह सौ रुपया में, ठीक है। उसने एक और बल्ला तथा उसी प्रकार की दो गेंदें तेरह सौ रुपया में खरीद लिया फिर से। तो दूसरी कंडीशन आपकी क्या कह रही है कि उसने एक और बल्ला, ठीक है, एक बल्ला और दो गेंदे, ठीक है, और दो गेंदे कितने में खरीद लिया, तेरह सौ रुपया में। तो यहाँ पे एक बल्ला, बल्ला एक ही है, एक और बल्ला का कीमत हमने क्या माना है, एक्स रुपया। तो यहाँ पे एक इंटू एक्स हो जाएगा और प्लस साथ में क्या खरीदा, दो गेंदे, तो दो और गेंदों का मूल्य क्या है, वाई हमने माना है, वाई बराबर तेरह सौ, ठीक है। चीजों को आप समझ रहे होंगे। बल्ला का हमने कीमत एक्स माना, एक्स रखा, और गेंद का मूल्य वाई माना है, तो दो है, दो गेंदे खरीदे तो इंटू वाई बराबर कितने में खरीदा, दोनों मिलाकर तेरह सौ रुपया में। तो यहाँ पे इसका मल्टीप्लाई आप कर दोगे तो ये हो जाएगा एक्स प्लस टू वाई बराबर तेरह सौ।
ठीक है। और यहाँ पे आप इस तरह से भी कर सकते हो इस समीकरण को, इसमें से तीन कॉमन ले लो, ठीक है। हम तीन इसमें से कॉमन ले लेंगे तो बचेगा क्या, यहाँ पे x बचेगा प्लस, और ये तीन दूना के छह, दो, और यहाँ पे y है तो है बराबर उनतालीस सौ, ठीक है। और यहाँ पे x प्लस टू वाई रखो अपने पास, x plus two y equal, ये तीन गुणा में है, इस पार जाएगा तो भाग में हो जाएगा, तो हो जाएगा आपका उनतालीस सौ बट्टे के तीन, तीन से इसको काट दोगे तो तीन एक कम तीन और तीन त्रिके नौ, यानी कि तेरह सौ आ जाएगा। ये भी, ये भी कितना आ गया तेरह सौ, ठीक है। ये आप यहाँ से कर सकते हो, मैंने यहाँ पे करके दिखा दिया आपको। अब देखो इसमें क्या करना है, ये हमारा कितना आ गया, ये आपका इक्वेशन फर्स्ट यहाँ पे हम लिख देते हैं। इक्वेशन जो फर्स्ट है वो क्या है, x plus two y equal तेरह सौ, ठीक है। और यहाँ पे दूसरा वाला क्या आया है हमारा, दूसरा आ गया x plus two y, x plus two y equal तेरह सौ, ये भी आ गया, ठीक है। ये दोनों हमारा कितने कितने आ गए, तेरह तेरह सौ आ गए। अब देखो हमको क्या करना है, ये तो बोल रखा है आपको पहले आपको किसमें व्यक्त करना है, बीजगणितीय रूप में, ठीक है, तथा ज्यामितीय रूप में व्यक्त कीजिए। अब देखो ज्यामितीय रूप में हमें कैसे व्यक्त करना है, अब इसका हमें क्या बनाना है, ज्यामिति बनाना है, ठीक है। तो ज्यामिति आपको किस तरह से बनाना है, जैसे ये दोनों सेम आ गया, ठीक है, तो आप किसी को भी हल कर कर ज्यामिति बना सकते हो। जैसे यहाँ पे x plus two y equal तेरह सौ हम पहले को ही लेते हैं, तेरह सौ, ठीक है। तो अगर इसका हम इस तरह से बनाएं, वैल्यू रख रख कर एक बॉक्स बनाएं, यहाँ पे x की वैल्यू रखेंगे और ये y का, ठीक है। तो यहाँ पे अगर x बराबर हम जीरो रख दें, ठीक है, यहाँ पे x बराबर अगर जीरो रखते हैं तो y की वैल्यू क्या आएगी, देखो यहाँ पे जीरो हो गया और यहाँ पे टू वाई बराबर कितना बचा, तेरह सौ बचा, ठीक है। और y की वैल्यू निकालेंगे तो दो, ये गुणा में है, इस पर जाएगा तो भाग में, तो ये हो जाएगा तेरह सौ बटे के दो। अब इसको आप डिवाइड करोगे तो दो छक्के बारह, फिर इसके बाद बचा दो पंचे दस, यानी छह सौ पचास आ रहा है, ठीक है। तो जब हमने x की वैल्यू जीरो रखा तो y की वैल्यू क्या आ गया, छह सौ पचास आ गया। अब हम फिर क्या करते हैं, y की वैल्यू जीरो रखते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देख लो x प्लस टू वाई बराबर आपका कितना है, तेरह सौ। अब इसकी वैल्यू जीरो रख दोगे तो ये पूरा मान जीरो हो जाएगा, तो x बराबर कितना आ जाएगा, तेरह सौ आ जाएगा, ठीक है। तो y की वैल्यू जब हमने जीरो रखा तो x की वैल्यू कितना आ गई, तेरह सौ आ गई। तो यहाँ पे हम लिखते हैं ये बॉक्स आपको जरूरी है। अब यहीं से हमें क्या बनाना है, ज्यामिति बनाना है। ज्यामिति कैसे आपको बनाना है ये देख लो थोड़ा सा, यहाँ पे आपको इस तरह से खींचना है, ये आपका कौन सा अक्ष हो गया, वाई अक्ष, और यहाँ पे एक तो खींचना है, ये कौन से अक्ष हो जाएगा, एक्स अक्ष। ये एक्स अक्ष हो गया और ये एक्स डैश हो गया, ये पॉजिटिव का है और ये भी पॉजिटिव का है, और ये वाई हो गया और नीचे वाई डैश हो गया, ठीक है।
तो अब देखो यहाँ से हमें x पर हम क्या रखना है, जीरो रखेंगे, ठीक है। x पर जब जीरो रख रहे हैं तो y की वैल्यू क्या आ रही है, 650। तो यहाँ पे हम देखो मानेंगे एक इकाई बराबर 300 मान लेते हैं, ठीक है। एक इकाई बराबर कितना मान लेते हैं, 300, यहाँ पे हो गया, फिर 600 हो गया, फिर आपका हो गया 900, फिर यहाँ से हो गया 1200, यहाँ से हो गया 1500, ठीक है। और इस पे भी मान लो आप उसी तरह से यहाँ पे हो गया आपका 1500 और यहाँ पे हो गया इसी से 1200, ठीक है। और यहाँ पे आपका हो गया ये 900 और यहाँ पे हो गया आपका 600 और यहाँ पे हो गया आपका 300, ठीक है। ये चीजें थोड़ा सा मैंने छोटा कर दिया जगह के अभाव में। अब हमें क्या निकला है, x का वैल्यू जब हम जीरो रख रहे हैं तो y पे कितना आ रहा है, 650। जीरो यहाँ पे होता है, ठीक है, जीरो कहाँ पे होता है, यहाँ पे। तो x की वैल्यू हम इस x की वैल्यू जब जीरो रख रहे हैं तो कितना आ रहा है, 650 आ रहा है। तो 650 ये 600 है, 600 के जस्ट बीच में होगा, ठीक है, 900 600 के बीच में होगा, तो यहाँ पर मान लेते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद जब हमने y की वैल्यू को जीरो रखा तो x की वैल्यू कितना आ रही है, 1300, ठीक है। जब y की वैल्यू को हमने जीरो रखा तो x की वैल्यू 1300। अब यहाँ पे y की वैल्यू यहीं पे जीरो हो गई तो x की वैल्यू कितना आ रहा है, 1300। तो ये 1200 के थोड़ा सा आगे होगा 1300 यहाँ पर। तब इन दोनों को हम क्या करेंगे, इस तरह से मिला देंगे, ये इस तरह से ये मिल गया, ठीक है। इसका समीकरण आप लिख सकते हो इस तरह से कि ये किसका है, x plus two y equal तेरह सौ, ठीक है। और इसका जो बिंदु है तो वो बिंदु क्या है, x पर हमने क्या रखा था, जीरो रखा था, ठीक है, और y पे क्या रखा था, 600। x पर देखो यहाँ पे क्या रखेंगे हम, ठीक है, ये आपका क्या आया है यहाँ पे, x की वैल्यू और y की वैल्यू दोनों को रखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप किसी भी वैल्यू को रख सकते हो, जीरो जब रखा था तो ये आया था 650, ठीक है। इसी तरह से ये वाला भी सेम उसी तरह से बन जाएगा ये इक्वेशन, ठीक है, वो बिल्कुल सेम इसी पर बन जाएगा, तो इसको दिखाइए चाहे मत दिखाइए। अगर ये चीजें डिफरेंट होती तो हम उसको दिखा देते यहाँ पे, ठीक है, लेकिन जब चीजें सेम आ रही तो उसको दिखाने का कोई मतलब नहीं है। तो यही आपका क्या हो जाएगा फाइनली आंसर, इसी तरह से आपको सॉल्व करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं और आसान। इसके बाद आपका नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें अथवा, ठीक है, कि एक आयताकार खेत का विकर्ण उसकी छोटी भुजा से 60 मीटर अधिक है, लंबा है, यदि बड़ी भुजा छोटी भुजा से 30 मीटर अधिक हो तो खेत की भुजाएं ज्ञात कीजिए। बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, इसे ये समझो आप इस तरह से, तीसरा का ये अथवा है, ठीक है, तो यहां से इस तरह से हम सॉल्व करेंगे। तीसरा का अथवा क्वेश्चन है, देखो बिल्कुल आसान इस क्वेश्चन को। सबसे पहले आप क्या मान लो, एक खेत बना लो जिस आयताकार है, आयताकार मतलब जिसके आमने सामने की भुजाएं क्या हो, बराबर हो, ठीक है, इस तरह से।
और इसमें क्या बोल रखा है, एक आयताकार खेत का विकर्ण उसकी छोटी भुजा से 60 मीटर अधिक है। ये छोटी इसका भुजा कौन सा, ए और बी को मान लेते हैं हम क्या है, एक छोटी भुजा एक्स है, एक छोटी भुजा क्या है, एक्स है। तो वही बोल रहा है कि जो उस खेत का विकर्ण उसकी छोटी भुजा से 60 मीटर अधिक है। ये विकर्ण खेत का इस तरह से होगा, ठीक है, ये क्या होगा, विकर्ण इस तरह से होगा। ये, ये छोटी भुजा से कितना अधिक है, छोटी भुजा एक्स से 60 अधिक है, ठीक है, तो 60 अधिक तो प्लस 60 जोड़ देंगे तभी तो पता चलेगा। 60 अधिक तो इस तरह से हमने लिख दिया, 60 मीटर अधिक है, लंबा है। यदि बड़ी भुजा छोटी भुजा से 30 मीटर अधिक हो, यदि बड़ी भुजा छोटी भुजा एक्स से, छोटी भुजा क्या है, एक्स से 30 मीटर अधिक हो, यही बड़ी भुजा यही होगी बी और सी, ठीक है, ये बड़ी भुजा है, ये छोटी, ये बड़ी, ये विकर्ण हो गया, 30 मीटर अधिक हो तो खेत की भुजाएँ ज्ञात कीजिए, ठीक है, तो खेत की हमें भुजाएँ ज्ञात कर लें। और ये देखो एक तरह से जो बी है इसमें समकोण कोण बनाएगा, ठीक, कौन सा समकोण कोण बनाएगा, तो ए बी सी आपका क्या बन गया, समकोण कोण। तो यहाँ पे लिखेंगे समकोण कोण ए बी सी, ठीक है, या त्रिभुज आप इस तरह से लिख सकते हो ए बी सी में, त्रिभुज ए बी सी में। अब देखो जब ये त्रिभुज है और एक समकोण बना रहा है तब हम इसमें क्या लगाएँगे, पाइथागोरस का प्रमेय, ठीक है। इसको यहाँ पर भी लिख सकते हो यहाँ पे कि माना खेत की छोटी भुजा, ठीक है, माना खेत की छोटी भुजा, भुजा x है, कितना है, x है। तो बोल रखा है कि जो विकर्ण है वो छोटी भुजा से 60 मीटर लंबा है, ठीक है, तो यही बोल रखा है कि विकर्ण छोटी भुजा से 60 मीटर लंबा है, छोटी भुजा से 60 मीटर लंबा है, तो ये हो जाएगा x plus साठ। अब इसके बाद छोटी भुजा से 30 मीटर, ये जो बड़ा भुजा है छोटी भुजा से 30 मीटर अधिक है, ठीक है, तो यहाँ पे लिखेंगे बड़ा भुजा छोटी भुजा से, भुजा से 30 मीटर अधिक है, ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका x plus तीस। इस तरह से इसको इस तरह से लिख सकते हो, ठीक है, लिखो चाहे मत लिखो, लेकिन अगर ये चीजें आपको समझ में आ गई तो सब कुछ समझ में आ गया, ये लिखना पड़ेगा आपको, ठीक है। अब देखो हम इसमें क्या लगाएँगे, जब ये समकोण तो यहाँ पे पाइथागोरस का प्रमेय लगा देंगे। किसका प्रमेय लगाएँगे, पाइथागोरस का प्रमेय। तो पाइथागोरस का जो प्रमेय हम लोग पढ़े हैं वो क्या पढ़े हैं, कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर।
ठीक है, आधार का स्क्वायर। अब बताओ, अब यहाँ पे कर्ण क्या है, ए सी हमारा क्या है, कर्ण है, ए सी हमारा क्या है, कर्ण है। तो हम लिख देंगे यहाँ पे ए सी का स्क्वायर इक्वल लंब क्या है, ए बी क्या है, लंब है, ठीक है। तो यहाँ पे लिख देंगे ए बी का स्क्वायर प्लस आधार क्या है, बी और सी आधार है, बी सी का स्क्वायर, ठीक है गाइस। तो यहाँ पे सब कुछ हो गया। ए सी की वैल्यू आप रख दो, ए और सी की वैल्यू क्या है, एक्स प्लस साठ है, तो यहाँ पे रख देंगे हम एक्स प्लस साठ का whole square equal A B क्या है, ए बी, ए बी छोटी भुजा एक्स है, तो यहाँ पे लिख देंगे एक्स का square plus B C, B C क्या है, एक्स प्लस तीस का होल स्क्वायर लिख देंगे, एक्स प्लस तीस है बी सी आपका स्क्वायर है तो होल स्क्वायर लगा देंगे, ठीक है। तो ये हो गया। अब इसके बाद चीजों को हम खोल देंगे। यहाँ पे ए प्लस बी का जो फार्मूला होता है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर होता है ए का स्क्वायर प्लस बी का square plus two A B, ठीक है। जो भी चीजें आती है उसे साइड में लिख दिया करिए आपको, और एग्जामिनर यही चीजें देखते हैं। और प्रत्येक आपको स्टेप करने के बाद इस तरह का आपको एरो लगाना है, इससे पता चलता है कि आपने नेक्स्ट स्टेप किया है। अब इसको हम उसी सूत्र से तोड़ देंगे, तो ये हो जाएगा ए का स्क्वायर का मतलब एक्स का स्क्वायर प्लस साठ का स्क्वायर प्लस टू ए बी, ठीक है। टू ए की जगह पे यहाँ पे एक्स दिया तो एक्स गुणित बी की जगह पे साठ दिया है तो साठ बराबर एक्स स्क्वायर है तो एक्स स्क्वायर लिख दो प्लस, अब यहाँ पे भी इसको भी इसी सूत्र से तोड़ देंगे, एक्स का स्क्वायर हो जाएगा प्लस तीस का स्क्वायर हो जाएगा बी की जगह पे प्लस टू ए बी, ठीक है। टू गुणित ए की जगह पे एक्स है तो एक्स और बी की जगह पे तीस है तो तीस लिख देंगे, ठीक है। इतना चीजें क्लियर हो गई। अब यहां से आपका हो जाता है एक्स स्क्वायर प्लस छह के छत्तीस डबल जीरो, इसे वर्ग कर दो आप, साठ का वर्ग साठ गुणित साठ बराबर छत्तीस सौ प्लस अब यहाँ पे छह दुना के बारह एक्स, एक सौ बीस एक्स हो जाएगा, ठीक है। ये चीजें आप साठ का गुणा दो में करोगे एक सौ बीस एक्स है तो एक्स लगा देंगे बराबर एक्स का square plus x square plus तीन त्रि के नौ यानी नौ सौ हो जाएगा तीस गुणित तीस प्लस ये तीन दुना के छह एक्स यानी कि साठ एक्स हो जाएगा ये, ठीक है। तीस दुना के साठ और एक्स है तो एक्स लिख देंगे, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट गया, ठीक है। ये प्लस में इस पर आएगा तो माइनस में हो जाएगा, प्लस माइनस आपस में कट जाएंगे। अब हमारे क्या बचा क्या क्या वो चीजें हम लिख देंगे, ठीक है। यहाँ पे आपका बचा छत्तीस सौ प्लस एक सौ बीस एक्स बराबर एक्स स्क्वायर प्लस नौ सौ, नौ सौ। अब यहाँ पे छत्तीस अच्छा लिख लेते हैं प्लस साठ एक्स, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इस चीजों को हम इस पार ले आएंगे तो यहाँ पे क्या बच जाएगा जीरो, ठीक है। कैसे लाएंगे देख सकते हो आप, यहाँ पे एक्स स्क्वायर प्लस नौ सौ, अब छत्तीस सौ इधर प्लस है तो बराबर की जब इधर आएगा तो ये माइनस में हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे माइनस छत्तीस सौ प्लस साठ एक्स है तो साठ एक्स लिख देंगे इस पर का, और 120 इधर प्लस में इधर आएगा तो माइनस में, माइनस एक सौ बीस एक्स। अब यहाँ पे क्या बच जाएगा आपका, जीरो बच जाएगा, ठीक है, इस तरह से। तो गाइस यहाँ पे ये हो गया। अब हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे, ठीक है, ये हो गया आपका एक्स स्क्वायर और यहाँ पे छत्तीस सौ में से नौ सौ जाएगा तो कितना बचेगा, नौ के नौ, नौ दूनी अट्ठारह, नौ थ्री सत्ताईस सौ बचेगा। आप घटा कर देख लेना, छत्तीस सौ में से नौ सौ, ठीक है। अब इसके बाद है माइनस में बचेगा, क्योंकि ये देखो दो जब चिन्ह होते हैं, जो बड़ा वाला चिन्ह होता है, जो संख्या होती है उसकी चिन्ह लिखी जाती है। दो जब विपरीत चिन्ह होते हैं तो आपस में घट जाते हैं और चिन्ह हमेशा बड़े वाले का लिखते हैं। और यहाँ पर भी वही चीजें होंगी, 120 में से 60 गया तो 60 ही बचेगा और चिन्ह किसका लिखेंगे, माइनस का, माइनस साठ एक्स बराबर जीरो, ठीक है। इस तरह से आप लिख दो। अब हमें क्या करना है, इसको हम समीकरण बना लेते हैं, ठीक है। कैसे, एक्स स्क्वायर और माइनस साठ एक्स को इधर लाएंगे बीच में, माइनस सत्ताईस सौ। अब देखिए हमें गुणा या भाग इस तरह से गुणा करना है कि जोड़ने या घटाने पर मध्य पद के बराबर आए, ठीक है। तो हम क्या लगाएंगे, देखो नब्बे गुणित तीस का गुणा करोगे तो नौ के नौ अठारह, नौ तीस सत्ताईस, यानी सत्ताईस सौ आ जाएगा। इसका हम गुणा करें तो गुणा करने पर सत्ताईस सौ आ रहा है। अब जोड़ने या घटाने पर मध्य पद के बराबर आना चाहिए, तो ये कर देंगे माइनस नब्बे प्लस तीस बराबर कितना आ जाएगा, माइनस साठ, ठीक है। माइनस नब्बे प्लस तीस बराबर कितना आ जाएगा, माइनस साठ। दो विपरीत चिन्ह होते हैं तो आपस में घट जाते हैं, ठीक है। और चिन्ह हमेशा किसका लिखते हैं, बड़े वाले का, बड़ा इसमें नब्बे है, ठीक है। तो यहाँ से नब्बे माइनस नब्बे प्लस तीस बराबर माइनस साठ हो गया। तो यहाँ पे चीजें हम लिख देंगे, ठीक है। एक्स स्क्वायर माइनस नब्बे एक्स, नब्बे एक्स है तो एक्स लिख देंगे यहाँ पे, फिर प्लस है तो प्लस लिखो, फिर तीस है तो तीस लिख दो, इसके साथ एक्स है तो दोनों के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है, माइनस सत्ताईस सौ। अब यहाँ से एक्स हम कॉमन ले लेंगे तो यहाँ पे बचेगा क्या, एक्स माइनस नब्बे प्लस यहाँ से तीस कॉमन ले लेंगे तो बचेगा क्या, एक्स माइनस तीन नवा सत्ताईस, यानी यहाँ पर भी नब्बे बचेगा। अब क्या करेंगे, एक्स माइनस नब्बे इसमें भी है, एक्स माइनस नब्बे इसमें भी, कॉमन ले लो, एक्स माइनस नब्बे, तो यहाँ पे क्या बचा, एक्स बचा, और यहाँ पे क्या बचा, प्लस तीस, ठीक है। इस तरह से या तो एक कोष्टक में इनको लिख दो, एक कोष्टक में इसको केवल लिख दो। अब यहाँ पे क्या हो गया कि इसका बराबर जीरो है, ठीक है, सभी के बराबर क्या है, जीरो है। अब यहां से हम सबसे पहले निकालेंगे x minus नब्बे लेंगे बराबर जीरो, ठीक है। तो x बराबर क्या आ जाएगा, नब्बे आ जाएगा एक ठो मान, और फिर लेंगे हम एक में x plus तीस बराबर जीरो, एक्स बराबर माइनस तीस। तो देखो जो भुजाएं होती वो कभी माइनस में नहीं आती, ठीक है। तो हम किसको मानेंगे, प्लस वाले को मानेंगे, तो ये आपका x बराबर नब्बे जो है करेक्ट हो जाएगा। तो लिख देंगे कि जो खेत की भुजाएं हो वो नब्बे सेंटीमीटर है, ठीक है। जो भी जिसमें भी दिया है, मीटर में दिया है तो मीटर में लिखेंगे, मीटर में दिया है तो नब्बे मीटर हो जाएगा। तो ये आपका फाइनली आंसर हो जाएगा। आप इसे एक बार देख लो कैसे कैसे हल किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। के बाद आपका चौथा नंबर क्वेश्चन आ जाता है यहाँ से कि एक पेडस्टल के शिखर पर 1.6 मीटर ऊंची मूर्ति लगी है, ठीक। पहले एक पेडस्टल की बात करा, उसके शिखर पर 1.6 मीटर ऊंची मूर्ति लगी है। भूमि के एक बिंदु से मूर्ति के शिखर का जो उन्नयन कोण है वो 60 अंश है और उसी बिंदु से पेडस्टल के शिखर का उन्नयन कोण 45 अंश है। पेडस्टल की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। बिल्कुल आसान और सरल क्वेश्चन है, इसे आपको केवल थोड़ा सा दिमाग लगाना है, ठीक है। चौथा क्वेश्चन यहाँ पे हम डालते हैं और यहाँ पे बोल रखा है कि एक पेडस्टल है, ठीक है। एक पेडस्टल ये है, एक मान लेते हैं कि ये एक क्या है, पेडस्टल है, और बोल रहा है कि एक पेडस्टल के शिखर पर एक 1.6 मीटर ऊंची मूर्ति लगी है, ठीक है। यहाँ पे मान लेते हैं बिंदु पेडस्टल की शिखर ए है और बोल रखा है कि इसके शिखर पर एक मूर्ति लगी हुई है। तो मान लेते हैं एक बिंदु पी है जहां पे इसका एक शिखर लगा हुआ है, ठीक है। यहां से यहां तक एक शिखर है और इसकी लंबाई दे रखा 1.6 मीटर ऊंची मूर्ति लगी है। कितना, 1.6 मीटर ये ऊंची मूर्ति लगी हुई पेडस्टल के शिखर पर लगी। भूमि के एक बिंदु से मूर्ति के शिखर का उन्नयन कोण 60 अंश है, ठीक है। भूमि के एक बिंदु से, ठीक है, भूमि के एक बिंदु से मूर्ति के शिखर का उन्नयन कोण 60 अंश, ठीक है। मान लेते हैं कि वो बिंदु जो है एक्स मीटर की दूरी पर कोई एक बिंदु है, ठीक है, जिसकी दूरी क्या है एक्स मीटर। एक बिंदु हम मान लेते हैं ए, यहाँ पे बी मान लो और यहाँ पे एक सी बिंदु है, ठीक है। यहाँ से भूमि के एक बिंदु से मूर्ति के शिखर का उन्नयन कोण 60 अंश है। अब जो इसका उन्नयन कोण बन रहा है वो कितना बन रहा है, टोटल 60 अंश बन रहा है, 60 अंश। अब देखो फिर क्या कर रहा है, और उसी बिंदु से, यानी इसी बिंदु की फिर बात बोलने लगा, और उसी बिंदु से पेडस्टल के शिखर का उन्नयन कोण 45 अंश है। पेडस्टल का शिखर कोण यहां तक है और इसकी जो शिखर कोण है ये देखो 60 अंश यहाँ बनेगा, ठीक है। ये इधर गड़बड़ हो गया है, ये पूरा 60 अंश बन रहा है, इतना पूरा क्या है ये 60 अंश बन रहा है। और उसके बाद पेडस्टल की जो कोण बन रहा है उसी बिंदु से पेडस्टल के शिखर का उन्नयन कोण 45 अंश है, तो इसकी जो शिखर कोण है वो कितनी है, 45 अंश है, ठीक है। अब देखो ये और पेडस्टल की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। पेडस्टल यानी इसकी ऊंचाई हमें क्या करनी है, फाइंड करनी है, केवल इसी की ऊंचाई हमें क्या करनी है, फाइंड करनी। और टोटल पी और बी की जो ऊंचाई हो जाएगी वो क्या हो जाएगी, यहां से लिख देंगे सोलह point sorry one point six plus H हो जाएगी, इसकी टोटल ऊंचाई हो जाएगी। इन दोनों को जोड़ देंगे तो टोटल ऊंचाई निकलेगी, तो इन दोनों को जोड़ने के 1.6 इसका दिया और एच इसका दिया, दोनों को ऐड कर दिया, ठीक है। सॉरी यहाँ पे ऐड कर दिया तो 1.6 प्लस एच बन गया, ठीक है।
इसको आप देख सकते हो कि इसकी दूरी जो ऊंचाई है 1.6 है और इसकी ऊंचाई हमने h मान लिया, ठीक है। इन दोनों को जोड़ देंगे तो टोटल कितना आ जाएगा 1.6 प्लस एच, ठीक है। P A plus P B को हमने ऐड किया तो 1.6 प्लस एच यानी टोटल ऊंचाई इसकी है। अब हमें क्या करना है, पेडस्टल की ऊंचाई ज्ञात करना है। इसकी ऊंचाई हमें एच को फाइंड करना है कितना आएगा, ठीक है, बिल्कुल आसान है। सबसे पहले हम किसमें देख लें, ये एक क्या बन रहा है, कोण बन रहा है, ठीक, समकोण बन रहा है, त्रिभुज में हम देखेंगे तो त्रिभुज आपका देखेंगे सबसे पहले पी सी बी में, किसमें देखेंगे यहाँ पे पी सी बी में, तो हम देखते हैं पी सी बी। तो यहाँ पे आपका इसमें कोण कितने अंश का बन रहा है, पीसीबी में 60 अंश का बन रहा है, थीटा बराबर कितना दे रखा है 60 अंश, ठीक है। और इसकी जो पीसीबी है, इसकी जो ऊंचाई है वो कितना 1.6 प्लस एच है, 1.6 प्लस एच है। देखो तो यहाँ पे टेन थीटा का बराबर आपका हो जाएगा, टेन थीटा बराबर क्या होता है आपका, आप ये जानते हो लंब बटे आधार, तो ये पूरा आपका क्या है, लंब है, ठीक है। ये हो गया आपका लंब, सॉरी लंब बटे आधार। लंब क्या है, पीबी है, क्या है पीबी बटे आधार क्या है, बीसी है, बीसी। पीबी का जो वैल्यू है वो कितना है, पूरा पीबी की टोटल लंबाई 1.6, 1.6 प्लस एच है, और बीसी क्या है, बीसी एक्स है, तो एक्स रख देंगे। और थीटा क्या है, 60 अंश दे रखा है, तो यहाँ पे हो जाएगा आपका टेन थीटा बराबर 1.6 प्लस एच बटे के एक्स, सॉरी यहाँ पे 60 अंश रखेंगे ये वाला, तो यहाँ पे टेन 60 अंश इक्वल 1.6 प्लस एच बटे के एक्स, ठीक है, ये एच है, ये इस तरह से एच है। टेन साठ अंश की वैल्यू कितनी होती है, टेन साठ अंश की जो वैल्यू होती है वो अंडर रूट थ्री होती है, इसे यहाँ पे रख देंगे तो ये हो जाएगा आपका under root three equal one point six plus H upon X. अब एक्स को इधर मल्टीप्लाई कर दो तो ये हो जाएगा under root three X equal one point six plus H, ठीक है। अब x की वैल्यू को हम फाइंड करेंगे तो यहाँ से x यहाँ पे रहेगा इक्वल, ये मल्टीप्लाई में अंडर रूट थ्री इधर आ जाएगा तो भाग में हो जाएगा one point six plus H upon under root three, इसे समीकरण नंबर एक मानकर इसी तरह से छोड़ दो, ठीक है। अब हम देखेंगे त्रिभुज ए सी बी में, किसमें देखेंगे, त्रिभुज ए सी बी में, इसमें थीटा बराबर कितना दे रखा है, 45 डिग्री, कितना दे रखा है, 45 अंश, ठीक है। तो गाइस हम जानते हैं कि इसमें टेन 45 अंश बराबर हो जाएगा, ये भी लंब बटे कर्ण होगा, क्या होगा, सॉरी लंब बटे के आधार होगा, ठीक है, लंब बटे के आधार, क्योंकि आप जानते हो कि लाल बट्टे के कक्का होता है, ठीक है, तो ये टेन है तो लंब बटे के आधार हो जाएगा। तो इसमें जो लंब की वैल्यू दे रखा है, लंब ए सी बी में, ठीक है, लंब क्या है आपका, लंब ये है, यही कितना है, तो ए बी कितना लंब है, एच है, तो यहाँ पे हम लिख देंगे ए लंब क्या है, ए बी है, और आधार क्या है, बी सी है, आधार दोनों में सेम है। तो ए बी की जो वैल्यू है ए और बी की वो क्या है, एच है, तो यहाँ पे एच रख देंगे, और बी सी की है क्या है, एक्स है, तो एक्स रख देंगे, ठीक है। ये चीजें समझ में आपको आ गई। अब यहाँ पे कितना है, टेन पैंतालीस अंश है, तो टेन पैंतालीस अंश इक्वल आपका क्या हो गया, एच बटे के एक्स। अब यहाँ से एक्स की वैल्यू फाइंड कर दो आप, तो एक्स इधर लाओ, इधर आ गया एक्स, तो टेन पैंतालीस इधर आ जाएगा, एच बटे के टेन पैंतालीस अंश। अब हम जानते हैं कि एच जो है हमारा, एच और टेन पैंतालीस अंश की वैल्यू वन होती है, की वैल्यू वन हो गई, ठीक है। तो यहाँ से टेन पैंतालीस की वैल्यू वन रख दोगे तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, एच ही आ जाएगा। अब यहाँ पे चीजें हमारा x बराबर h निकल गया। अब इसको मान लेते हैं हम समीकरण नंबर दो, ठीक है। ये भी x बराबर निकला है और समीकरण एक भी x बराबर निकला है, ठीक है। यानी समीकरण एक और दो की जो x x है वो बराबर है, यानी बराबर है, ठीक है। समीकरण एक बराबर है समीकरण दो के। इस तरह से हम लिखेंगे कि समीकरण एक, समीकरण एक बराबर है समीकरण दो के, ठीक है। तो यहाँ पे समीकरण x की वैल्यू क्या है, one point six plus H है, ठीक है, h बटे के अंडर रूट थ्री, तो इसे लिख दो आप one point six plus H बटे के अंडर रूट थ्री एक्स। और दूसरा समीकरण x बराबर क्या आया है, केवल h आया हुआ है, क्या आया हुआ है, केवल h आया हुआ है। अब क्या करेंगे हम, इसका मल्टीप्लाई इधर कर देंगे, तो जगह one point six plus H equal इधर मल्टीप्लाई कर दो अंडर रूट थ्री एच। अब एच प्लस में इस पार जाएगा तो माइनस में हो जाएगा, तो ये हो जाएगा one point six equal under root three H minus H, ये प्लस में इस पर आया तो माइनस में एच है, हो गया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, वन पॉइंट सिक्स रहेगा यहाँ पर और एच दोनों में, इसमें भी इसमें भी कॉमन ले लेंगे, तो हो जाएगा आपका under root three minus one हो जाएगा, ठीक है। एच से एच कट जाएगा और यहाँ पे एच से एच कटेगा तो वन बचेगा। अब यहाँ पे हम देख लेते हैं इसको, हमारा क्या आ गया one point six equal H under root three minus one, ठीक है। ये चीजें हमें नीचे यहाँ पे प्राप्त हुए हैं। अब हम यहाँ से एच की वैल्यू निकाल सकते हैं, हाइट हमें पूछा ही है, ये गुणा में पूरी की पूरी चीजें इस पर आएंगी तो भाग में हो जाएंगे। एच बराबर हो जाएगा आपका one point six upon under root three minus one.
ये चीजें हो गई। अब देखिए यहाँ तक भी आप वैल्यू लिख दोगे तो कोई गलत बात नहीं है, ठीक है। लेकिन हम क्या करेंगे कि ऊपर व नीचे अंडर रूट तीन प्लस वन का गुणा कर देंगे और यहाँ पर भी अंडर रूट तीन प्लस वन का गुणा भाग कर देंगे, ठीक है। तो ये आपका एच बराबर जो आ जाएगा one point six under root three plus one, और ये देखो ए, ए माइनस बी और दूसरे कोष्टक में ए प्लस बी, यानी दोनों का इस, ये इसका सूत्र बन जाएगा, ठीक है। ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पर भी हम लिख देंगे अंडर रूट थ्री का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर करोगे तो वन ही आएगा। तो यहाँ से एच बराबर आ जाएगा आपका one point six under root three plus one, और ये हो जाएगा आपका तीन माइनस वन, तीन में से एक गया दो। तो यहाँ से एच बराबर आ जाएगा आपका one point six under root three plus one अपान तीन में से एक गया दो, तो ये कट जाएगा इससे जीरो पॉइंट एट बार में। कितने बार में, यानी यहाँ पे मैं आपको दिखा दूं तो ये कटता है दो से सोलह कटेगा कितने बार में, एच बराबर zero point eight in bracket under root three plus one, ये ही आपका क्या हो जाएगा फाइनली इसकी ऊंचाई हो जाएगी, ठीक है। किसकी ऊंचाई, ये पेडस्टल की जो ऊंचाई है। तो ये आपका फाइनली इसी तरह से सॉल्यूशन होगा जैसे मैंने यहाँ पे किया हुआ है। आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। अगर चीजें समझ में ना आए ना तो एक बार आप कमेंट कर दिया कि मैं आपको और अच्छी तरीके से बारीकी से समझा दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन चौथा के बाद यहाँ पे अथवा है, इसको भी आप हल कर सकते हो, ठीक है। निम्नलिखित बारंबारता बंटन एक समाज में प्रतिदिन तीस घरों में दूध का व्यय दर्शाता है। बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, अगर ये क्वेश्चन आए तो कभी मत छोड़ना क्योंकि ये बहुत आसान क्वेश्चन है। तो हंड्रेड टेन परसेंट गारंटी है कि एक या दो क्वेश्चन ऐसे बोर्ड में आते हैं, ठीक है। तो आपको इसको अच्छी तरीके से तैयार करो, मैं बिल्कुल आसान तरीका इसका बताऊंगा। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको देखो तीस घरों में दूध का व्यय दर्शाया गया है, उपयुक्त आंकड़ों का बहुलक ही ज्ञात करना बिल्कुल आसान है, ठीक है। इस सारणी को हम पहले बना जीरो से तीस, तीस से साठ, साठ से नब्बे, नब्बे से एक सौ बीस, एक सौ बीस से एक सौ पचास, ठीक है। इस सारणी को मैं बना लेता हूं सबसे पहले। कि इस बॉक्स को मैंने कुछ इस तरह से बना दिया, ठीक है। प्रतिदिन दूध पर व्यय, प्रतिदिन दूध पर व्यय हमने लिख दिया और घरों की संख्या, घरों की संख्या इधर लिख दिया। आप जैसे दिया है वैसे भी बनाकर हल कर सकते हो, लेकिन ये वाला थोड़ा अच्छा पड़ता है, ठीक है। चीजें समझ में आती है। बहुलक निकालना है तो सबसे पहले हम देखेंगे कि अधिकतम बारंबारता वाला कौन सा पद है, यानी इसमें सबसे बड़ी संख्या कौन है, ठीक है, सबसे ज्यादा संख्या कौन है। तो सबसे ज्यादा अधिक बार बारंबारता नौ की है, ठीक है, क्योंकि इसमें सबसे बड़ी संख्या क्या है, नौ है। तो ये निकल गया आपको एफ वन की वैल्यू, ये किसकी वैल्यू निकल गया, एफ वन की, ठीक है, हमें वैल्यू निकालनी है। और जस्ट इसके ऊपर जो होता है वो एफ जीरो होता है, क्योंकि एक के ऊपर आप जाओगे तो क्या होगा, जीरो ही मिलेगा। एफ जीरो की वैल्यू छह निकल गया और एफ वन की वैल्यू नौ निकल गई। और इसके जस्ट नीचे आपका होता है एफ टू, क्या होता है, एफ टू की वैल्यू क्या हो गई, सिक्स हो गई, ठीक है। और इसका जो वर्ग अंतराल है, अधि-, अधिकतम बारंबारता का वर्ग अंतराल कितना है, साठ से नब्बे है। तो इसी चीज को हमें लिखना है, ठीक है। देखो हम क्या लिखेंगे कि दी गई सारणी में अधिकतम बारंबारता वाला पद नौ है, ठीक है। इस तरह से लिखना है कि दी गई सारणी में अधिकतम बारंबारता वाला पद नौ है, ता वाला पद क्या है, नौ है। अब जो नौ है और जिसका वर्ग अंतराल कितना है, लिखेंगे जिसका वर्ग अंतराल, क्योंकि इसका भी काम है, जिसका वर्ग अंतराल कितना है, वर्ग अंतराल साठ से नब्बे है, साठ से नब्बे। यहाँ पे वर्ग अंतराल से दो चीजें निकलती हैं, क्या निकलती है, सबसे पहले तो एल की वैल्यू यहाँ से लोअर लिमिट निकल गया, और यहाँ से एच की वैल्यू कैसे निकालोगे आप, यानी हायर लिमिट जो निकालोगे वो कैसे निकालोगे, तो ये अधिक वाले में से हायर लिमिट में से लो लिमिट को आप क्या कर दो, घटा दो। तो यहाँ से नब्बे में से जब साठ जाता है तो आपका क्या बचता है, तीस, ठीक है। नब्बे में से साठ घटा दो तो बचेगा क्या, तीस। ऐसी तरह से एल यहाँ पे निकल गया, एल की वैल्यू कितना निकल गया आपकी, साठ निकल गया, और एच की वैल्यू क्या निकल गई, नब्बे में से, इसी नब्बे में से साठ को घटा दोगे तो एच की वैल्यू निकल जाएगा। अब जो बहुलक का फार्मूला होता है वो देखो क्या होता है, बहुलक बराबर ये होता है L plus F one minus F zero अपान में two F one minus F zero minus F two, ठीक है। गुणित एच लगा, एच है दिया है तो एच को आप लिख दो। सभी वैल्यू हमें पता हो गया, ठीक है। वर्ग अंतराल हमें पता हो गया, ये वर्ग अंतराल किसकी वैल्यू है, वर्ग अंतराल एफ वन की वैल्यू है, एफ वन बराबर नौ, ठीक है। और एफ जीरो की वैल्यू यहाँ पे देख सकते हैं, एफ जीरो, एफ वन और एफ टू, इसे हमें नीचे लिखना भी है, ठीक है, आपको लिखना है एग्जाम में। तो यहाँ से एल की वैल्यू कितना निकल गई, एल की वैल्यू साठ निकल गई, एल की वैल्यू साठ रख दो आप सिंपली, प्लस एफ वन की वैल्यू क्या है, नौ है, तो यहाँ पे क्या रख दो, नौ है, माइनस एफ जीरो की वैल्यू क्या है, सिक्स है, यहाँ पे सिक्स रख दो। बहुत आसान है क्वेश्चन, इसे मत छोड़ना कभी भी ना। टू, टू है तो टू लिख दो, गुणित एफ वन की वैल्यू नौ है, एफ वन की वैल्यू नौ है तो यहाँ पे नौ लिख दो, माइनस एफ जीरो की वैल्यू क्या है, छः है, तो यहाँ पे लिख दो माइनस छः, फिर माइनस है तो माइनस एफ टू की वैल्यू भी छः है, तो यहाँ पे लिख देंगे छः, गुणित एच की वैल्यू कितना हमने निकाला यहाँ पे तीस निकाला, तो तीस यहाँ पे पुट कर दो। सिंपली अब हमें इसे सॉल्व करना है, ठीक है। सॉल्व कैसे करेंगे, साठ को साठ रहने दो अभी, नौ में से छह गया तीन बचा, बट्टे के, अब यहाँ पे क्या हो गया, नौ दूना के अट्ठारह माइनस ये माइनस छः और माइनस छः ऐड हो जाएंगे तो माइनस बारह हो जाएगा गुणित तीस। और यहाँ पे जो है ना ये तीन से तीन में करोगे तो आप केवल नब्बे आएगा, इस तरह से हम कर देते हैं। तो यहाँ से आपका हो जाएगा साठ प्लस और ये हो जाएगा आपका नब्बे और ये आपका हो जाएगा अट्ठारह में से जब बारह जाएगा तो छः बचेगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका छः। यहाँ से आपका हो जाएगा ये साठ प्लस इसको काट दो आप तो ये हो जाएगा छः कम छः, ठीक है। तो ये हो गया आपका छः कम छः और ये यहाँ पे आपका तीन बटा तो छः पंचे तीस, यानी छः से जो पंद्रह कटेगा, ठीक है, छः से जो नब्बे कटेगा वो पंद्रह बार में कट जाएगा, पंद्रह छः के नब्बे भी आप जानते हो, तो इनको ऐड कर दोगे तो आप आ जाएगा इसका पचहत्तर बहुलक आ जाएगा, ठीक है। कितना आ जाएगा पचहत्तर, इसका फाइनली आंसर आ जाएगा। सिंपली आपको करना है, यहाँ पे क्या करना है, देखो साठ है, तीस, तीस का तीन में मल्टीप्लाई करोगे तो नब्बे हो जाएगा और अट्ठारह में से बारह जाएगा तो छः, तो हमने यहाँ पे लिखा साठ और यहाँ पे नब्बे बटे छः, छः से हमने नब्बे को कितने बार में काट दिया, पंद्रह बार में, साठ प्लस पंद्रह को ऐड कर दोगे तो पचहत्तर आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो guys next question five number है। आपने अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दो और अपने जितने भी जितने भी फ्रेंड है आप लोग के जिनको इनकी आवश्यकता है आप उसे जरूर शेयर करिएगा, क्योंकि उनकी भी हेल्प हो जाएगी, ठीक है। तो ये आप ध्यान देना, अपने फ्रेंड को शेयर कर दो और वीडियो को लाइक जरूर कर देना। तो पांचवा क्वेश्चन है कि यदि cot A three cot A equal four हो तो जांच कीजिए कि one minus tan square A upon one plus tan square A equal cos square A minus sine square A है या नहीं, ठीक, यानी इसके बराबर है कि नहीं ये आपको चेक करना है। तो बिल्कुल आसान है चेक करना। सबसे पहले आपको दे रखा थ्री काट ए इक्वल फोर, ठीक है, इसी से पूरी चेकिंग हो जाएगी हमारी। देखो हम कैसे चेक करेंगे, यहाँ पे हम पांचवें क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं तो पांचवा नंबर लिखेंगे, ठीक है, और यहाँ पे दे रखा है कि three cot three cot A equal four. अब इसकी वैल्यू आप सिंपली निकाल लो, ठीक है। तो यहां से अगर ये तीन गुणा में इस पर जाएगा तो भाग में हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका काट ए इक्वल चार बटे के तीन, ठीक है। और गाइस हम जानते हैं कि काट ए को हम लिख सकते हैं, काट ए को क्या लिख सकते हैं हम, वन अपान टेन ए, ठीक है। ये तो आपने बचपन से ही पढ़ा होगा नाइन क्लास से, टेन ए लिख सकते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिख देंगे कि one upon tan A equal चार बटे के तीन, यानी कि हमने कॉट को क्या लिख दिया, वन अपान टेन ए लिख दिया, ठीक है। अब देखो जब हमने टेन ए लिख दिया तो अगर हम इसे उल्टा कर दें, ठीक है, अगर टेन को उल्टा कर दें यानी कि केवल टेन ए लिख दे तो ये भी वैल्यू उल्टा हो जाएगी, ये क्या हो जाएगी, तीन बटे के चार हो जाएगी। कैसे होगी थोड़ा सा हम देख लेते हैं, जिसको ना समझ में, तीन का मल्टीप्लाई इधर कर दो एक, तीन हो गया, तीन एक कम तीन, और इधर कर दोगे तो ये हो जाएगा फोर टेन ए, टेन है, ठीक है। टेन की वैल्यू हम निकालेंगे, ये गुणा में इस पर आएगा तो भाग में, तो यहाँ पे हो जाएगा आपका टेन ए इक्वल तीन बटे के चार, ठीक है। इसी तरह से होता है, आप इसको उल्टा करोगे तो ये भी उल्टा हो जाएगा। तो टेन इक्वल तीन बटे के चार हो गया। अब देखो टेन बराबर होता है, ये आप इस सूत्र से जान लो, लाल बटे के कक्का, ठीक है। तो टेन बराबर लास्ट वाला होता है साइन कास टेन, तो लंब बटे आधार। तो लंब को हम किससे दिखाते हैं, पी से दिखाते हैं, और आधार को दिखाते हैं बेस, बेस मतलब आधार, बेस, ठीक है। तो इसको हम मान लिए क्या है ये, ये आपका लंब है और ये आधार है। अब यहाँ पे हम लगा देंगे पाइथागोरस का प्रमेय, ठीक है। तो हम पाइथागोरस का प्रमेय या आप इस तरह से इसको लिख सकते हो, एच इक्वल अंडर रूट कर्ण बराबर क्या होता है, लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, ठीक है। पाइथागोरस का प्रमेय है ये, आधार का स्क्वायर। तो यहां से एच इक्वल, एच मतलब ये कर्ण हो गया, ठीक है, कर्ण बराबर, और यहाँ पे लंब क्या है, लंब आपका ये पी है, यानी लंब की वैल्यू तीन है, पी, यानी यहाँ पे हम लिख देंगे लंब बराबर हमारा कितना है, लंब को पी से दिखाते हैं, इसका मतलब वैल्यू तीन, और बी जो है आधार, आधार को किससे दिखा रहे, बेस, बेस मतलब आधार, तो इसकी वैल्यू कितना चार। यहाँ पे लंब की वैल्यू तीन दे रखा है, तो यहाँ पे तीन का क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा, प्लस आधार की वैल्यू चार है तो चार का स्क्वायर हो जाएगा। अब एच इक्वल यानी कर्ण इक्वल हो जाएगा आपका, तीन का स्क्वायर करोगे, खोलोगे तो नौ और ये चार चौके सोलह, तो एच की जो वैल्यू आ जाएगी आपके पास वो हो जाएगी ट्वेंटी फाइव, ठीक है। ऐड कर दो आप, सोलह चार बीस पाँच पच्चीस, सोलह और नौ को ऐड करोगे तो पच्चीस, तो ये हो गया। अब हमें चेक क्या करना है, चेक ये करना है कि क्या one minus tan square A one plus tan square इसके बराबर है। तो देखो कैसे चेक करेंगे, सबसे पहले हम इसकी वैल्यू निकाल, देखो यहाँ पे रखेंगे हम one minus tan square A upon one plus tan square tan square A, ठीक है, one minus tan square one plus tan square बराबर बराबर cos square A minus sine square A है या नहीं, यही चेक करना है, ठीक है। देखो अब सिंपल, यहाँ पे देखो टेन की वैल्यू हमने क्या निकाला था, यहाँ पे टेन बराबर तीन बटे के चार, ठीक है, टेन बराबर क्या निकाला था, तीन बटे के चार, तो यहाँ पे हम रख देंगे वन माइनस टेन की वैल्यू तीन बटे के चार और स्क्वायर है तो स्क्वायर रख दो, अपान में ये वन प्लस टेन की वैल्यू तीन बटे चार निकाला है तो तीन बटे चार का स्क्वायर बराबर कास स्क्वायर ए। अब देखो कास बराबर क्या होता है, साइन कास मतलब आधार बटे के कर्ण, ठीक है, आधार बटे के कर्ण, यानी आधार क्या है बी और कर्ण क्या है एच, तो यहाँ पे हम लिख देंगे बी बटे के एच का स्क्वायर माइनस साइन बराबर क्या होता है, लंब बटे के कर्ण, तो लंब की वैल्यू क्या है तीन और कर्ण की वैल्यू क्या है ये पच्चीस, एच बराबर ये कर्ण है, ठीक है, ये क्या है हमारा कर्ण है और ये बेस है, ठीक है। तो साइन बराबर क्या हो गया, लंब बटे के कर्ण, लंब की वैल्यू तीन है तो यहाँ पे लंब की वैल्यू तीन है, ठीक है, तो तीन को किससे दिखाया पी से, तो यहाँ पे पी बटे के एच का होल स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, ये एच है, ये भी एच है। अब सबकी वैल्यू हम रखेंगे, ये हो जाएगा आपका वन माइनस तीन त्रिके नौ और ये चार चौके सोलह, और ये हो जाएगा वन प्लस ये भी तीन त्रिके नौ और चार चौके सोलह बराबर। अब यहाँ पे बी, बी की वैल्यू क्या है, बी का वैल्यू, बी का वैल्यू चार है तो चार रख दो आप सिंपली, चार बटे के एच का वैल्यू क्या है अंडर रूट पच्चीस, तो हम रख देंगे अंडर रूट पच्चीस का होल स्क्वायर माइनस पी की वैल्यू क्या है, पी की वैल्यू तीन है, यहाँ पे पी की वैल्यू तीन है तो यहाँ पे रख देंगे तीन और एच की वैल्यू कर्ण क्या निकाले हम यहाँ पे अंडर रूट पच्चीस, तो यहाँ पे रख देंगे अंडर रूट पच्चीस का होल स्क्वायर। अब देखो इसको हम कैसे हल करेंगे। अब सोलह एक कम सोलह माइनस नौ बटे के सोलह, ठीक है, अपान में इसको भी हल कर लो, सोलह एक कम सोलह प्लस नौ बटे के सोलह, सोलह से सोलह कट गया आपका, ठीक है, और यहाँ पे हो जाएगा आपका चार चौक के सोलह बटे पच्चीस, रूट पच्चीस का अगर वर्ग करोगे तो केवल पच्चीस आएगा, पच्चीस माइनस तीन त्रिके नौ हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा तीन त्रिके नौ, और पच्चीस का वर्ग स्क्वायर करोगे अंडर रूट का तो केवल पच्चीस आ जाता है, ठीक है। अब नेक्स्ट पेज पे हम सॉल्व करेंगे, यहाँ से हमारा सोलह माइनस नौ हो गया, ठीक है, यानी कि सोलह में से नौ जाएगा तो आपका क्या बचेगा सात, तो हम यहाँ पे लिख देंगे नेक्स्ट स्टेप है ये सात बटे के सोलह से सोलह कट गया और सोलह और नौ को जोड़ोगे आप तो कितना हो जाएगा पच्चीस हो जाएगा, सोलह चार बीस पाँच पच्चीस बटे के पच्चीस बराबर। अब यहाँ पे क्या है सोलह बटे के पच्चीस है, सोलह बटे के पच्चीस माइनस नौ बटे के पच्चीस, नौ बटे के पच्चीस, ठीक है। इसी को अब हमें हल करना है तो कैसे हम हल करेंगे, यानी ये दोनों बराबर है कि नहीं यही हमें सिद्ध करना था। तो हो जाएगा आपका सात बटे के पच्चीस बराबर, ये देखो क्या है पच्चीस, दोनों में पच्चीस है तो इसका एल एच एस क्या हो जाएगा पच्चीस। जब ये दोनों में जब ब-, आधार जब सेम हो ना तो केवल एक ठो को लिखेंगे और सोलह में से नौ को घटा देंगे सिंपली, सोलह माइनस नौ, अब ये हो जाएगा आपका सात बटे के पच्चीस बराबर सोलह में से नौ गया, ये भी हो जाएगा आपका सात बटे के पच्चीस। तो यही बोला बोल रखा था कि जांच कीजिए कि इसके बराबर ये है या नहीं, तो हम लिख देंगे इसके बराबर है, ठीक है। यही पूछना था, यही हमको बताना था, हमने बता दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन का क्वेश्चन है पांचवे का अथवा, ठीक है। पांचवे का अथवा दे रखा है कि वह समांतर श्रेणी ज्ञात कीजिए जिसका तीसरा पद सोलह तथा सातवां पद पांचवें पद से बारह अधिक है। बिल्कुल आसान क्वेश्चन है। यहाँ पे हम लिख देंगे पांचवे का अथवा क्वेश्चन हम सॉल्व करने जा रहे हैं। तो माना इसमें मान लेंगे कि माना प्रथम पद ए है, ठीक है, माना प्रथम जो पद है वो ए है तथा इसका जो सार्वंतर है वो कितना है, डी है। तब इसका जो देखो यहाँ पे देखा जिसका तीसरा पद सोलह है, यानी कि ए थ्री की वैल्यू कितना है, सोलह है। और फिर बोल रखा है कि तथा सातवां पद यानी कि ए सेवन, सातवां पद मतलब ए सेवन, सातवां पद पांचवें पद से बारह अधिक है, यानी ए फाइव से कितना अधिक है, ए फाइव से बारह अधिक है, ठीक है, पांचवें पद से बारह अधिक है। अब इसी को हमें हल करना है। इसका जो फार्मूला होता है वो क्या होता है, ये होता है आपका ए, ये ए ए एन इक्वल, ठीक है, ए एन इक्वल फार्मूला इसका यही होता है, A N equal A plus N minus one into D, ठीक है। और इसी फार्मूले से इसे हमें हल करना है। अब ये जो है ए एन मतलब नंबर आप पदों की, ठीक है, पद, पदों की नंबर है। तो यहाँ पे ए एन की जगह पे कितना है पद है, तीन, तो तीन लिख देंगे बराबर ए है तो ए लिखेंगे, प्लस है, ठीक है, यहाँ पे प्लस एन, एन की जगह पे पदों की संख्या तीन है तो तीन माइनस वन और इंटू में डी है तो डी लिख दो बराबर सोलह। अब यहाँ पे हो जाएगा आपका A three equal A plus तीन में से एक गया दो, दो का मल्टीप्लाई डी में कर दोगे तो टू डी हो जाएगा, ठीक है, बराबर सोलह। इसको आप मान लो समीकरण नंबर एक मानकर छोड़ दीजिए आप, ठीक है। अब यहां से इसको हम हल करते हैं, इसके नीचे से ही हल कर देंगे यहां से, ये seven equal A five plus twelve. अब यहां से ए सेवन में इस यही फार्मूला लगा देंगे जो ऊपर लिखे हम इसको, तो यहां से हो जाएगा ए सेवन, ठीक है, equal A plus seven minus one into D, ठीक है, डी और प्लस में बारह है तो इसको भी हम, सॉरी ये तो इसके लिए केवल लगाए, ठीक है, डी हो गया। अब इसके बाद बराबर का सिंबल है तो बराबर का सिंबल लगा दो, ये वाला फार्मूला एन मतलब ये नंबर आप इसका रख दिया, ठीक है। अब बराबर है तो बराबर लगा दो, ए फाइव का आप रखेंगे तो यहां से हो जाएगा आपका ए फाइव का सीधे सीधे रख रहे हैं ए। अब इसके बाद कोष्टक में पाँच minus one into D plus बारह, ठीक है, इस तरह से हमें रखना है, जैसे हमने रखा आपके सामने, तो इसी तरह से हमें रखना है, ठीक है। अब ये क्या हो जाएगा, ए सेवन इक्वल, इसको आप छोड़ भी सकते हो। अब यहाँ से हो जाएगा आपका ए प्लस सात में से किया छः, तो छः से डी में मल्टीप्लाई हुआ छः डी इक्वल, अब यहाँ से क्या हो जाएगा आपका ए पाँच में से एक गया फोर डी, ये प्लस में है, यहाँ प्लस लिखना है, आप भूलिएगा मत, प्लस फोर डी प्लस बारह, ठीक है। अब देखो ए से ए सिंपली कट गया, यहाँ पे ये से ए कट गया, अब बचा क्या छः डी, और ये फोर डी इधर आ जाएगा तो माइनस में हो जाएगा फोर डी, और ये क्या है प्लस बारह है, ठीक है। तो बारह को इसी पर रहने दो आप, बारह, और छः में डी में से फोर डी गया तो यहाँ पे टू डी बचा बराबर बारह, और यहाँ पे डी बराबर हो जाएगी, ये गुणा में इस पार जाएगा तो भाग में, तो बारह बटे के दो बराबर आ जाएगा छः, यानी डी की वैल्यू क्या आ गई छः। अब डी की वैल्यू ये समीकरण नंबर दो मान लो, ठीक है, या तो आप इस तरह से लिखते हो डी का मान समीकरण एक में रखने पर, ठीक है। समीकरण एक कौन सा है, ये है समीकरण एक, इसी में डी की जगह पे क्या रख देंगे हम, छह रख देंगे, ठीक है। तो यहाँ से हो जाएगा आपका ए प्लस टू गुणित डी की वैल्यू छः बराबर सोलह, तो यहाँ से आपका हो जाएगा ए प्लस ये छः दुना के बारह और ये हो जाएगा सोलह, और यहाँ से हो जाएगा आपका ए बराबर ये सोलह है, ये बारह प्लस बारह इस पर जाएगा तो सोलह माइनस बारह, तो ए बराबर आपका क्या आ जाएगा सोलह में से बारह गया चार। अब देखो हमें इसमें क्या बोल रखा है सार्वंतर निकालने के लिए, ठीक है। तो ए पी का जो वैल्यू आ गया वो क्या आ गया चार आ गया। अब यहाँ से हम निकालेंगे सभी की ए वन की वैल्यू सबसे पहले निकाल लेते हैं, सॉरी ए वन नहीं ए टू की निकालेंगे, ठीक है। ए टू बराबर आपका क्या आ जाता है ए वन प्लस डी, ठीक है, A one plus D, A one की वैल्यू ये ए वन की वैल्यू निकली है, ए वन की वैल्यू क्या निकली चार, तो चार और डी की वैल्यू क्या है छः है, तो छः को रख देंगे प्लस छः बराबर आ जाएगा आपका दस, तो ये चार हो गया और एक तो पद हो गया दस। अब ए थ्री के निकालो इसी तरह से, अब यहाँ पे हो जाएगा A two plus D, A two की वैल्यू ये जो निकला है ना ये ए टू की वैल्यू निकल गई, ये कितना निकल गया दस और प्लस डी की वैल्यू कितना छः, प्लस छः बराबर आपका कितना आ जाएगा सोलह, तो इसकी फिर एक वैल्यू हुई सोलह, इसी तरह से आती जाएगी इसकी वैल्यू आप रखती जाओगे, तो यही इसका क्या हो जाएगा फाइनली आंसर हो गया, ठीक है। तो ये आज का जो पेपर है ना ये पूरा का पूरा सॉल्यूशन हो गया, और वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करिएगा, अपने मित्रों में शेयर करिएगा। तो अब आएंगे मैं नेक्स्ट पार्ट के साथ, आपको कम से कम तीन पेपर इसी तरह से वायरल वाले हल करना है। तो आपका मैंने बताया कि अंठानवे परसेंट मार्क्स बिल्कुल मैथ में पक्का हो जाएगा, ठीक है। तो मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।